किसान भाई बहन मन, फ्रेंच बीन कर वैज्ञानिक खेती रउरे मन फ्रेंच बीन कर खेती करीला, मकिर वैज्ञानिक तरीका से खेती करल से ओकर में ज़्यादा फसल हुई, ज़्यादा मुनाफा हुई। तो से ले रउरे मन के ई वैज्ञानिक खेती कर जानकारी देवे ले लाइन है नहीं। देखो फ्रेंच बीन कर जो खेती है वो कम लागत में कम समय में फसल होवेला और बढ़िया मुनाफा भी देवेला।
फ्रेंच बीन एक दलहनी फसल है। फल के साथ साथ इसकी हरी पौध को सब्जी के रूप में इस्तेमाल किया जाता है और फल को सुखाकर राजमा के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। फ्रेंच बीन की खेती भारत में सर्दी और गर्मी दोनों मौसम में की जा सकती है। इसकी खेती के लिए हल्की गर्म जलवायु सबसे उपयुक्त मानी जाती है। जहां तक मिट्टी की बात करें तो इसकी खेती के लिए बलुई दोमट मिट्टी अच्छी रहती है। वहीं भारी और अम्लीय भूमि वाली मिट्टी का इस्तेमाल इसकी खेती में बिल्कुल नहीं करना चाहिए। फ्रेंच बीन की खेती के लिए कई किस्में आती हैं जो अच्छी हैं। इसमें झाड़ीदार किस्में होती हैं जिनमें ज्वाइंट, स्ट्रिंगलेस, कटेंडर, पेसा पार्वती, आकार कोमल, पंत अनुपमा और प्रीमियर, वीएल, बोनीवन आदि प्रमुख हैं। वहीं दूसरी बेलदार किस्में होती है जिसमें केंटुकी वंडर, पूसा हिमलता और एल वी एन वन अच्छी किस्में हैं। ऐसे में फ्रेंच बीन की खेती अगर करना चाहें तो इन किस्मों का चयन जरूर करें। जानकार कहते हैं कि अगर आप फ्रेंच बीन से अच्छा उत्पादन चाहते हैं तो इसकी उन्नत किस्मों का ही चयन करें। इससे न केवल पैदावार बढ़ेगा बल्कि गुणवत्ता भी अच्छी मिलेगी और लाभ भी जाहिर है ज्यादा होगा। फ्रेंच बीन की खेती के लिए पहली जुताई पलाऊ से करें ताकि फसल के अवशेष के साथ खरपतवार भी नष्ट हो जाए। खेत की उर्वरा शक्ति बढ़ाने के लिए पर्याप्त मात्रा में गोबर की खाद डालकर मिट्टी में मिलाकर खेत का पलाव कर दें। पलाव करने के बाद खेती की ऊपरी पाट सूख जाने पर खेत अच्छी जुताई और मिट्टी को भुरभुरी और समतल कर दें।
जब हम बीज उपचार की बात करते हैं तो इसके बाद बीज उपचार भी हमने आपसे बता दिया और आपसे यह भी कहा गया कि आप इसमें ज़रूर ध्यान रखें कि कोई वैसे अगर शुरुआती अवस्था में कोई बीमारी लग रही है तो उसके हिसाब से आपको इसका प्रबंधन भी करना है। खरपतवार नाशी का प्रयोग मैं ज़रूर आपको बताना चाहूँगी कि चूँकि फ्रेंच बीन की फसल जो होती है आपको 15 से 20 दिन जो शुरुआत के होते हैं उस समय अपने खेतों को खरपतवार से मुक्त रखना चाहिए। इसके लिए आप निराई गुड़ाई या फिर जो प्री इमरजेंस होते हैं पेंडीमिथेलिन, इस तरह के खरपतवार नाशी का भी प्रयोग आप कर सकते हैं। तो इस तरह से करके आप अपने खरपतवार नाशी का प्रयोग करें और अपने खेतों को सुरक्षित रखें।